हालो रोस्तो राकेश यूपी ब्लाग में आपका स्वागत है आज हम यूपी प्रियाग राज में एक पार्क है जो भाद्वाज पार्क के नाम से जाना आ जाता है आज हम उसी पार्क का व्यू करने चल रहे हैं पार्क के अंदर 10 रुपे का टिकट लेके हम इंटी कर चुके हैं यह दिखे शेड़ियां दिखाई दे रहे हैं इसी शेड़ियों के मार्ध्यम से अब हम उपर चल रहे हैं उपर आ गये हैं यह दिखे यहां पर चारों तरफ से हर्याली यूप्त बहुत द्वाज पार्क बहुत खूपशूरत दिखाई देता है हम आपको पूरे पार्क का व्यू दिखाएंगे यह दिखे कितना खूपशूरत रिजाइन किया गया है यहां पर साम के समय काफी भीड़ लगती है यह दिखिए पार्क के अंदर बच्चों के मन्रंजन के लिए जूला भी लगाए गया है इस शमय तो हम दुपार में आये हैं जिसलिए यहां पर भीड़ बहुत कम है साम के समय यहां भीड़ काफी दिखाई देता है और देखिए 22 साड़ दिवार पर कितनी सुन्दर सुन्दर चितकारियां किया गया है और हमारे दाएं साड़ देखिए बच्चे जूल रहे हैं तथा यहां पर पार्क का अनंद ले रहे हैं इस पार्क में कुछ कपल सुभी आपको दिखाई दिएंगे जो कि यहां पर अक्सर आते जाते रहते हैं यह देखिए अब यहां से हम आगे चल रहे हैं यहां पर देखिए कितना खूपसूरत चित्यकारी किया गया है काफी जलने यहां पर जिसे अभी तो खराब है नहीं तो बहुत अच्छा व्यू दिखाई देता है अब देखिए जिस्ट बगल में एक सहतूत का पेड़ कितना फल लगे हुए हैं यानि यहां इस पार्क में बच्चों के मंदरंजन के लिए भारपूर्ट चित्यकारी किया गया है वैसे तो इस पार्क में कोई खास चीज दिखाई देने को नहीं मिलता है लेकिन इसको इस पगार डिजाइन चाथा खुबसूरत बनाए गया है सुबा साम यहां पर बच्चों के मंदरंजन था कुछ और मानिंग वाक के लिए यह पार्ग बीच सहर में हैं इसलिए यहां पर लोगों का आवागमन रखता है अच्छा इस पार्ग का सूर्क भी बहुत कम है यह देखे फवारे यहां पर लगाए गया हैं दिन में तो नहीं चलते हैं कुछ फवारे यहां के खराब हैं और कुछ सही हैं जो कि शाम को जब चलते हैं तो खूब सूरत दिखाए देता है दोस्तो अगर इस पार्ग के विशे में जानकारी देने का मेरा तरीका प्रशंद आए तो आप हमारे चैनल को लाइक, सेर्थ, सस्क्राइब करिए तब तक मिलते हैं नेश्ट वीडियो में सभी दोस्तों को नमस्कार, यूम धन्यवाद